नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सचिन, आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल इस Cricketbulletin में। आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं कि दोस्तों Test Cricket में सबसे लंबी पारियाँ कौन से बल्लेबाजों ने खेली है, उसके बारे में मैं आपको पाँच ऐसे बल्लेबाजों के बारे में बताने वाला हूँ जिन्होंने Test Cricket में सबसे लंबी पारियाँ खेली है। दोस्तों वह कौन से खिलाड़ी है उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन दोस्तों आप Test Cricket को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं, दोस्तों Test Cricket की बात की जाए तो Test Cricket में कई ऐसे बल्लेबाज हैं जो लंबी लंबी पारियां खेली है, जिसमें दोस्तों मैं आपको आगे बताऊंगा कि कौन से ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने लंबी पारियां खेली है। लेकिन दोस्तों Test Cricket एक ऐसा फॉर्मेट है जिसमें पाँच दिन होते हैं और पाँच दिन में बल्लेबाज को दो बार बैटिंग करने का मौका मिलता है। और दोस्तों उसमें कई ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा मिनट तक उन्होंने पिच पर अपना समय गुजारा है। तो दोस्तों Test Cricket में सबसे लंबी पारी खेलने का रिकॉर्ड के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें नंबर पाँच पर आते हैं लियोनार्ड हटन। दोस्तों इंग्लैंड के बल्लेबाज लियोनार्ड हटन इस लिस्ट में नंबर पाँच पर आते हैं। दोस्तों उन्होंने 1938 में एशेज सीरीज के दौरान उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कुल सात सौ सत्तानवे मिनट बल्लेबाजी की थी। दोस्तों उसमें उन्होंने तीन सौ चौंसठ रन बनाए थे। इसलिए दोस्तों इस लिस्ट में सबसे लंबी पारी खेलने के रिकॉर्ड में नंबर पाँच पर लियोनार्ड हटन का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों बात की जाए तो नंबर चार पर आते हैं सनत जयसूर्या। दोस्तों श्रीलंका के महान बल्लेबाज, ओपनिंग बल्लेबाज सनत जयसूर्या इस लिस्ट में नंबर चार पर आते हैं। दोस्तों उनकी बात की जाए तो उन्होंने भारत के ही खिलाफ उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्होंने सात सौ निन्यानवे मिनट बल्लेबाजी की थी, जिसमें उनके नाम तीन सौ चालीस रन थे। और दोस्तों सबसे लंबी पारियां खेलने में उनका नंबर चार आता है। दोस्तों नंबर तीन पर आते हैं एलेस्टर कुक, इंग्लैंड के ओपनिंग बल्लेबाज और पूर्व कप्तान एलेस्टर कुक इस लिस्ट में नंबर तीन पर आते हैं। दोस्तों लंबी पारियों की बात की जाए तो Test Cricket की सबसे लंबी पारी खेलने के रिकॉर्ड के मामले में बात करें तो नंबर तीन पर एलेस्टर कुक का नाम आता है, क्योंकि दोस्तों उन्होंने आज से छह साल पहले अबू धाबी के क्रिकेट ग्राउंड पर पाकिस्तान के खिलाफ आठ सौ छत्तीस मिनट उन्होंने बल्लेबाजी की थी, जिसमें उनके नाम दो सौ तिरसठ रन थे। और दोस्तों उन्होंने सबसे लंबी पारी खेलने के मामले में नंबर तीन पर उनका नाम आता है। दोस्तों नंबर दो पर आते हैं गैरी कर्स्टन। दोस्तों साउथ अफ्रीका के महान बल्लेबाज गैरी कर्स्टन इस लिस्ट में नंबर दो पर आते हैं। दोस्तों उनकी बात की जाए तो उन्होंने साल उन्नीस सौ निन्यानवे में डरबन टेस्ट में इंग्लैंड के खिलाफ कुल आठ सौ अठहत्तर मिनट बल्लेबाजी की थी, जिसमें उनके नाम दो सौ पिछहत्तर रन थे। और दोस्तों Test Cricket में सबसे लंबी पारी खेलने के मामले में उनका नाम नंबर दो पर आता है। दोस्तों नंबर एक पर आते हैं हनीफ मोहम्मद। दोस्तों हनीफ मोहम्मद की बात की जाए तो वह नंबर एक पर आते हैं सबसे लंबी पारी खेलने के मामले में, क्योंकि दोस्तों उनकी बात की जाए तो उन्होंने साल उन्नीस सौ अट्ठावन में, जो कि दोस्तों पाकिस्तान वेस्टइंडीज के दौरे पर गया था, और दोस्तों वहां पर ब्रिज टाउन में वह मैच खेला गया था वेस्टइंडीज के खिलाफ। और दोस्तों उस मैच में हनीफ मोहम्मद ने कुल नौ सौ सत्तर मिनट बल्लेबाजी की थी और उसमें उनके नाम तीन सौ रन थे। और दोस्तों Test Cricket कैरियर की सबसे लंबी पारी खेलने का रिकॉर्ड हनीफ मोहम्मद के नाम है और दोस्तों उन्होंने सबसे लंबी पारी खेली है। तो दोस्तों ये थे पांच ऐसे बल्लेबाज जिन्होंने टेस्ट करियर में सबसे लंबी पारियां खेली है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं ऐसी अमेजिंग वीडियो लेकर आता रहूंगा।